अस्सलाम वालेकुम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज मैं आपके साथ लेकर आई हूँ बहुत ही ज़बरदस्त है आलू मटर के चावल की रेसिपी और वो भी इतने ज़बरदस्त और इतने आसानी के साथ बनने वाले चावल, जिनको आप जब एक बार बनाएँगे तो आप बिरयानी को भूल जाएँगे। और आप देख सकते हैं कितने खिले खिले हमारे यहाँ पर जो चावल हैं ये बनकर तैयार हुए हैं और जायके में भी बहुत ज़बरदस्त होते हैं। तो चलें जल्दी से इस वीडियो को बनाना स्टार्ट करते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर अभी तक आपने मेरी वीडियो को लाइक और मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से वीडियो को लाइक और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिए। तो सबसे पहले यहाँ पे हमने एक पतीला लिया है जिसमें हम चावल बनाएँगे। इसमें हम ऐड कर देंगे एक कप कुकिंग ऑयल। साथ ही यहाँ पर हम इसमें कुछ गरम मसाले ऐड करेंगे। तो यहाँ पे मैंने वन टेबल स्पून सफ़ेद ज़ीरा लिया है, दस से बारह लौंग, वन टीस्पून साबुत काली मिर्चें, दो अदद बड़ी इलायची, दो से तीन बादियान के फूल, तीन से चार टुकड़े मैंने यहाँ पे दालचीनी लिए हैं, ये सब हम इसमें ऐड कर देंगे। साथ ही हम इसमें छोटी इलायची ऐड कर देंगे, चार से पाँच अदद, दो से तीन तेज़पात ऐड करेंगे। अब इन सारे मसालों को हम एक से दो मिनट के लिए कड़कड़ा लेंगे। इतनी देर हम इनको फ्राई करेंगे जब तक कि इसमें से एक अच्छी सी स्मेल ना आ जाए। फ्लेम हमने यहाँ पर मीडियम टू लो रखना है। हाई फ्लेम पे हम इसको नहीं इस तरह से फ्राई करेंगे, वरना जो है हमारा जितना भी गरम मसाला है वो जल जाएगा। इसलिए यहाँ पर हम फ्लेम को लो रखते हुए इसको फ्राई करेंगे। दो से तीन मिनट हो चुके हैं और ये गरम मसाला देखें यहाँ पे अच्छा से जो है कड़कड़ा चुका है। इसमें से एक बहुत प्यारी सी स्मेल आ रही है। अब यहाँ पर हम इसमें ऐड करेंगे हरी मिर्चें। तो मैंने यहाँ पे छः अदद हरी मिर्चें ली थी और इनको हमने चॉप कर लिया है, ये हम इसमें ऐड कर देंगे। मिर्चों को भी यहाँ पर हम एक मिनट के लिए फ्राई कर लेंगे। एक मिनट हो चुका है और मिर्चें हमारी यहाँ पर फ्राई हो चुकी हैं। अब यहाँ पर हम इसमें प्याज ऐड करेंगे। तो मैंने यहाँ पर चार अदद छोटी साइज़ की प्याज ली थी और इसको हमने इस तरह से स्लाइस में कटिंग कर लिया है, ये हम इसमें ऐड करेंगे। अगर आपके पास प्याज बड़ी साइज़ की हो तो आप तीन अदद भी ले सकते हैं। अब यहाँ पर हम प्याज को फ्राई कर लेंगे। प्याज को हमने ज़्यादा फ्राई नहीं करना है, इसको बस हमें हल्का सा नरम होने तक फ्राई करना है, क्योंकि अगर हम इसको ज़्यादा फ्राई करेंगे तो हमारी जो प्याज है वो डार्क हो जाएगी, जिससे हमारे जो चावल हैं फिर वो डार्क कलर के बनेंगे, वो खिले खिले वाइट वाइट नहीं बनेंगे। इसलिए हम यहाँ पर इसको सिर्फ नरम होने तक फ्राई करेंगे। तीन से चार मिनट हो चुके हैं, आप देख सकते हैं प्याज हमारी यहाँ पर नरम होना शुरू हो चुकी है। बस हम इसको इतना ही फ्राई करेंगे, हम इसको ज़्यादा फ्राई नहीं करेंगे। आप देख सकते हैं इसका कलर भी चेंज हो चुका है। अब यहाँ पर हम इसमें ऐड कर देंगे टू टेबल स्पून लहसुन अदरक का पेस्ट और लहसुन अदरक को भी हम यहाँ पर अच्छे से फ्राई कर लेंगे। इतना अच्छा हमें इसको फ्राई करना है कि इसका जो कच्चापन है वो बिल्कुल ख़त्म हो जाए। एक से दो मिनट हो चुके हैं और आप देख सकते हैं लहसुन अदरक हमारा यहाँ पर अच्छे से फ्राई हो चुका है।
अब यहाँ पर हम इसमें आलू ऐड कर देंगे। तो आलू मैंने यहाँ पे चार से पाँच अदद लिए थे मीडियम साइज़ के। अगर आपके पास बड़े साइज़ के हों तो आप चार अदद भी ले सकते हैं। इनको हमने अच्छे से वॉश करके कटिंग कर लिया था। अब ये हम इसमें ऐड कर देंगे और दो से तीन मिनट के लिए अब आलूओं के साथ अब इन सारी चीज़ों को फ्राई कर लेंगे। दो से तीन मिनट हो चुके हैं और आप देख सकते हैं आलू हमारे यहाँ पर अच्छे से फ्राई हो चुके हैं। अब यहाँ पर हम इसमें ऐड कर देंगे चार अदद मीडियम साइज़ के टमाटर। इसको हमने कटिंग कर लिया था। टमाटर को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे और साथ ही यहाँ पर हम इसमें मटर ऐड कर देंगे। तो मैंने यहाँ पे one cup plus one four cup मटर ली है, ये हम इसमें ऐड कर देंगे। अच्छे से हम इसको मिक्स कर लेंगे। देखिए एक से दो मिनट के लिए हमने यहाँ पे मटर को भी फ्राई कर लिया है। अब यहाँ पर हम इसमें हाफ कप पानी ऐड कर देंगे और अब यहाँ पर हम इसको कवर कर देंगे और फ्लेम को हम बिल्कुल लो कर देंगे 10 मिनट के लिए, ताकि जो हमारे टमाटर हैं वो अच्छे से गल जाएं। आठ से दस मिनट हो चुके हैं। अब यहाँ पर हम इसका कवर हटाएंगे और आप देख सकते हैं टमाटर यहाँ पर हमारे अच्छे से जो है सॉफ्ट हो चुके हैं। अब यहाँ पर इनको हम अच्छे से भून लेंगे दो से तीन मिनट के लिए। आप देख सकते हैं कितने सॉफ्ट हो गए हैं हमारे टमाटर। दो से तीन मिनट हो चुके हैं यहाँ पर हमें इसकी भुनाई करते हुए और आप देख सकते हैं टमाटर यहाँ पर हमारे अच्छे से गल चुके हैं। अब यहाँ पर हम इसमें ऐड करेंगे हाफ कप दही। दही को हमने अच्छे से फेंट लिया था, ये हम इसमें ऐड कर देंगे। और आप देख सकते हैं हमारी जो फ्लेम है वो बिल्कुल लो है, लो टू मीडियम है, फ्लेम हाई नहीं है। दही ऐड करने के बाद अब यहाँ पर हम इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अगर आप जब दही इसमें ऐड करें और आपका फ्लेम हाई होगा तो जो दही है वो फट जाएगा, इसलिए जब भी आप दही ऐड करें तो फ्लेम हमेशा लो कर दिया करें, इससे जो हमारा दही है वो फटता नहीं है। तो अब यहाँ पर हम इसकी अच्छी सी भुनाई करेंगे दो से तीन मिनट के लिए। और साथ साथ यहाँ पर हम इसमें अब मसाले ऐड करेंगे। तो सबसे पहले हम इसमें ऐड करेंगे वन टेबल स्पून नमक। नमक आप अपने टेस्ट के हिसाब से कम और ज़्यादा कर सकते हैं। हाफ टेबल स्पून धनिया powder, one tablespoon chicken powder, half teaspoon पिसी काली मिर्च, दरमियानी साइज़ की हरी मिर्चें ऐड करेंगे सात से आठ अदद। और देखिए आप देख सकते हैं इनमें हमने इस तरह से बीच में कट लगा लिया है, ये हम इसमें ऐड कर देंगे। अब इन सब चीज़ों को अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे और अब हम इसकी इतनी अच्छी भुनाई करेंगे जब तक कि जो हमारा तेल है वो सेपरेट ना हो जाए। देखिए यहाँ पर हमने इसकी अच्छी सी भुनाई कर ली है और आप देख सकते हैं जितना भी ऑयल था वो सारा ऊपर आ चुका है। अब यहाँ पर हम इसमें पानी ऐड करेंगे। तो पानी जो है वो हर चावल अपना अलग पानी जो है वो सोक करता है। तो यहाँ पर मैंने चार ग्लास चावल लूँगी तो इसमें मैंने छः ग्लास पानी ऐड किया है।
अब यहाँ पर हम इसमें अच्छे से एक बॉयल आने देंगे। देखिए, पानी में यहाँ पर अच्छे से बॉयल आ चुका है। और साथ ही यहाँ पर मैंने वन के जी राइस लिए थे, इनको हमने 45 मिनट्स के लिए अच्छे से वॉश करके सोक कर दिया था। और अब यहाँ पर इनका जो पानी था वो हमने वेस्ट कर दिया है। अब चावलों को हम इसमें ऐड कर देंगे। चावलों को ऐड करने के बाद बिल्कुल हल्के चम्मच से अब चावलों को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। देखिए, आप देख सकते हैं हमारा जो पानी है वो चावलों से तकरीबन एक इंच ऊपर है। देखिए, इस तरह से आपको अंदाज़ा हो जाएगा कि आपने चावलों में पानी बिल्कुल ठीक ऐड किया है। अब इस स्टेज पे आप जो चावलों का नमक है वो टेस्ट कर सकते हैं। तो मुझे यहाँ पे चावलों में नमक कम लग रहा है तो मैं इसमें वन टेबल स्पून और ऐड करूँगी। आप अपने टेस्ट के हिसाब से इसमें नमक ऐड करिएगा। और बिल्कुल हल्के हाथों से हम इसको मिक्स कर लेंगे। अब यहाँ पर हम चावलों में बॉयल आने देंगे। अब यहाँ पर हम इसको कवर करके इतनी देर पकाएंगे कि जो हमारे चावलों का पानी है वो चावलों तक बराबर ना आ जाए। तीन से चार मिनट हो चुके हैं। अब यहाँ पर हम इसका कवर हटाएंगे और आप देख सकते हैं पानी जो है वो हमारे चावलों के बराबर आ चुका है। और आप देख सकते हैं इसमें तकरीबन हाफ कप के करीब अभी यहाँ पर पानी मौजूद है। अब यहाँ पर हम इसमें पिसा गरम मसाला ऐड कर देंगे, हाफ टी स्पून। अब यहाँ पर हम इसको कवर कर देंगे और कवर करने के बाद अब यहाँ पर हम इसका फ्लेम जो है मीडियम टू लो कर देंगे। तो तकरीबन 15 से 20 मिनट के लिए हम यहाँ पर इसको लो फ्लेम पे दम पे रखेंगे। 15 से 20 मिनट हो चुके हैं चावलों को दम देते हुए। अब यहाँ पर हम इसका कवर हटाएंगे और चावलों को अब यहाँ पर इस तरह से हम साइड से इस तरह से करेंगे और आप देख सकते हैं कितने ज़बरदस्त से हमारे जो चावल हैं वो दम हुए हैं। और देखिए माशाल्लाह से कितने खिले खिले हमारे चावल यहाँ पर बनकर तैयार हुए हैं। तो अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। और अब मुझे इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।